लोकतंत्र के लिए शब्द जनन आये कम है, जिसका अर्थ है कि लोग नेता हैं. अगर लोकतंत्र को काम करना है, तो जागिर्दारी वाले तरीकों को खत्म करना होगा. हम धर्म और जाती से परिज आकर वोट देने की बाते कर रहे हैं. पर पाटी का क्या? पाटी नया धर्म था या नहीं। इसमें कहा गया था कि आपने धारा 370 हटाने का सुझाओ दिया है। अगर आप वाके में इसमें विश्वास रखते हैं, तो क्या आप इस बारे में और अधिक बता सकते हैं। देखे, देश में ये उलजन है कि कौन सी जमीन भारत है और कौन सी जमीन भारत नहीं है, आपको इसे सुलजाना होगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, तो ये जगड़े हमेशा चलते रहेंगे। दोनों तरफ से कितनी जाने जा चुकी हैं। आप ऐसा कब तक करना चाहते हैं। हमें तय करना होगा। आप में फैसला करने की हिम्मत होनी चाहिए। वरना अगर आप राष्टर को संगठित नहीं करते हैं, तो ये समस्या बनी रहेगी। नई पीड़ी की भी यही उलजन है। उन्हें ब्रह्म है कि क्या मेरा इस राष्टर से संबंध है या इस राष्टर से संबंध नहीं हैं क्योंकि विभिन लोग अलग-अलग तरीकों से प्रचार कर रहे हैं। So I am only talking about anything and everything, which is coming in the way of integrating the nation, must be removed. राष्ट्र को संगठित करने के रास्ते में आने वाली हर चीज को हटाना होगा, और मेरी राय में धारा 370 उन चीजों में से एक है, जो आबादी को भ्रहमित कर रही है, उन्हें ये नहीं पता कि वो कहां के हैं. सद्गुरू, मेरा सवाल नशीले पदार्तों के बारे में है, क्या आपको लगता है कि अगर नेतावों को नशीले पदार्त दिये जाएं, तो हिंसा को रोपने में मदद मिलेगी? अब आप उन्हें नशा देना चाहते हैं, बाकी चीजों से काम नहीं बना. ठीक है, हाँ, ये एक समाधान हो सकता है. वे खुद में इतने अधिक व्यस्त होंगे कि एक दूसरे की चिंता ही नहीं करेंगे. देखिए, हमें ये समझने की जरूरत है. हम हमेशा सोचते हैं कि कोई एक नेता समस्या है, चाहे यहाँ या वहाँ. हमें ये समझने की जरूरत है कि हम एक लोकतांत्रिक राष्ट्र हैं. तमिल भाषा में, दक्षणी भारत में, तमिल भाषा में, लोकतंत्र के लिए शब्द जनन आयकम है, जिसका अर्थ है कि लोग नेता हैं. ये इतना सरल नहीं है कि आप एक नेता को ड्रग्स दे और हमारी समस्याएं खत्म हो जाएं. इसकी जड़ें उससे कहीं अधिक गहरी हैं. अधिकान शाबादी शायद इसमें शामिल ना हो. अगर ये देश की आबादी का केवल दो प्रतिशत ही हो, तो भी ये बहुती उर्जवान दो प्रतिशत आबादी हैं. 98 प्रतिशत आबादी शायद वहाँ हो, लेकिन वो थोड़ी नींद में हैं. शायद वो पहले ही नशे में हैं. एक तरह से वो हैं. वो अपनी सुस्ती के नशे में हैं. वो अपनी खुद की कहानियों के नशे में हैं. वो इस तरह के विश्वास के नशे में हैं, कि एक दिन कोई आकर उन्हें बचाएगा. नहीं, मुझे लगता है कि हमें उन्हें नशे से बाहर लाने की जरूरत है वो अलग-अलग प्रकार के नशों में हैं, जो उन्हें सुलाई रखते हैं लोगों को जगाने की जरूरत है, न कि लोगों को सुलाने की लोगों को सुला देना एक अस्थाई हल है और आप नहीं जानते कि जब वो जागेंगे तब क्या करेंगे जब नशा उतर जाएगा तब हम नहीं जानते कि वो क्या करेंगे पर ये एक रंगीन विचार है गुरुजी आज सुभे यहां ऐसे बहतरीन लोगों के बीच होना मेरा सौभाग्य है बहुत बहुत धन्यवाद पहले पैनल में किसी सर्जन ने कहा था कि ज़रूरी नहीं हमारे राष्टर के नेतरित्व की आवाज लोगों की आवाज हो और एक तरह से आपने मुझे वाकई मेरे सवाल तक पहुँचा दिया जब आपने जननायकम की बात की जिसका मतलब है लोगों का लोगों के लिए और लोगों द्वारा है इसलिए एक तरफ हम लोगों को सशक्त बनाने के लिए ऐसे निड़ने लेने की बात कर रहे हैं जिनसे राष्टरों को फाइदा होगा लेकिन ये वही लोग हैं जो बड़े परदे पर एक कालपनिक चरित्र के चित्रण पर असहंशील हो जाते हैं और सर काटने की धमकी देते हैं मेरा प्रशन है कि हम असहंशील क्यों हैं और ये सीधे UAE की सहंशीलता वर्ष से संबंदित है मुझे किसी का सर काटने वाली बात समझ नहीं आई ये पदमावत विवाद से संबंदित है वो अभिनेत्री तो हम लोगों को ससक बनाने की बात कर रहे हैं और हमारे सामने वही लोग छोटे-छोटे मुद्दों को उठाते हैं जब हमारे सामने बड़े मुद्दे मौझूद है देखिए लोकतंत्र लोगों को कुछ विशेश अधिकार देता है पर इसमें सभी लोगों के जिम्मेदारी भरे व्यवार पर जोर देने की कोई खास व्यवस्था नहीं है इसलिए बहुत सारे लोग अलग अलग तरीकों से इन खास अधिकारों का दो रुप्योग करते हैं ये मत सोचिए कि ऐसा हमेशा होता है ज्यादतर लोग ऐसे नहीं है जहां तक नेताओं के लोगों का प्रतिनिधी होने की बात है तो आम तोर पर तरक ये होता है कि सिर्फ 60 प्रतिशत लोगों ने वोट दिया है जिसमें से वर्तमान नेता को केवल 31 प्रतिशत वोट मिले है तो वो देश का नेता कैसे हो सकता है तो बचेवे 40 प्रतिशत लोग क्या कर रहे हैं जब उन्होंने वोट ही नहीं दिया है तो उन्हें टिपणी करने का भी हक नहीं है तो अगर ये आपके लिए माइने रखता है तो आपको वोट देना चाहिए ये एक विशेश अधिकार है आपको ऐसा करना चाहिए अब सवाल है कि इसे कैसे करें ये बहुत महत्वपून है कि चुनावा रहे हैं और शायद आप में से कई लोग भारत में वोट देंगे महत्वपून बात ये है कि अगर लोकतंत्र को काम करना है तो जागिरदारी वाले तरीकों को खत्म करना होगा जैसे कि अगर एक परिवार भी एक इकाई के रूप में वोट देता है तो ये लोकतंत्र नहीं है गुप्त मद्दान रखने का कारण यही है कि हर कोई खुद सोचकर वोट दे सके अगर आप एक परिवार के रूप में वोट देते हैं या एक संप्रदाई या एक धर्म के रूप में वोट देते हैं या फिर अगर आप एक पाटी के रूप में भी वोट देते हैं मैं कुछ ऐसा कहने जा रहा हूँ जिससे मैं देश के सभी राजनेतिक दलों में अलोकप्रिय हो जाऊंगा मैं कहा रहा हूँ कि राजनेतिक पाटी की सदस्यता ही हटा दी जानी चाहिए ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए क्योंकि मैं विशेश रूप से अमेरिका में देखता हूँ अगर आप किसी से पूछें तो वो कहता है कि मैं एक रिपब्लिकन हूँ क्यों मेरे पिता एक रिपब्लिकन थे मेरे दादा एक रिपब्लिकन थे इसलिए आपका वोट पहले से ही तह है ये जागिरदारी वाला तरीका है इसमें लोकतंत्र कहा है हम भी तेजी से वैसे बन रहे हैं हमारे देश में शुरुआत में ऐसा नहीं था लेकिन अब हम तेजी से वैसे बन रहे हैं मुझे लगता है कि ये राजनीतिक सदस्ता नहीं होनी चाहिए एक सीमा होनी चाहिए अगर उन्हें पाटी चलाने के लिए थोड़े बहुत लोगों की जरूरत है जैसे कि 500 लोग या 1000 लोग तो उतने लोग सदस्य हो सकते हैं आम जनता को सदस्य नहीं बनना चाहिए क्योंकि वो पहले ही प्रतिबद्ध हो जाते हैं जो अच्छी बात नहीं है हर चुनाव में आपको मूल्यांकन करना चाहिए कि पिछले पांच वर्षों में क्या हुआ है क्या कोई फाइदा है क्या हमें उन्हें एक और मौका देना चाहिए या नहीं ये बात हर इंसान को तै करनी चाहिए अगर एक समुह में वोट तै करते हैं क्योंकि आप पाटी के एक सदस्य हैं या किसी धर्म से जुड़े हैं या फिर जाती आदी के होने के कारण तो ये कोई लोकतंत्र नहीं है ये लोकतंत्र के नाम पर सिर्फ जागिरदारी है और ज्यादतर देश ऐसे बनते जा रहे हैं विशेश रूप से अमेरिका में ये हो रहा है और भारत उसी ओर जा रहा है मुझे लगता है कि अगर हम सुधार चाहते हैं हम धर्म और जाती से परिज आकर वोट देने की बाते कर रहे हैं पर पाटी का क्या? पाटी नया धर्म बन गया है ये मैतोपूर्ण है कि सदस्चिता नहीं होनी चाहिए और लोगों को चुनाव से ठीक पहले तै करना चाहिए कि वो किसे वोट देना चाहते है वरना हम लोग तांतरिक प्रक्रिया का नाश कर देंगे सद्गुरु जी आपको सुनकर हमेशा खुशी होती है आज आपके पास फेस्बुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम जैसे स्थान है जो राश्ट्री सीमाओं का बिल्कुल सम्मान नहीं करते हैं इसलिए जब हम देश की सीमाओं की बात करते हैं तो क्या हम 19-20 सदी की सोच की बात कर रहे हैं जो पूरी तरह से पुरानी हो गई है निश्चित रूप से लेकिन हमें उस जगा को समझने की ज़रूरत है जिसकी हम बात कर रहे हैं दुनिया के 33 प्रतिशत को पोशिद बच्चे भारत में है हमारी लगभग एक तिहाई आबादी उन्नीसवी सदी में भी नहीं है वो अठारवी या सतरवी शताब्दी में है और जब वो उस हालात में हैं तब हमारा 21 सदी की बाते करना जैसे कि सभी का जीवन वैसा हो ये ठीक नहीं है अभी आपको राष्टर की सीमाएं मजबूत करने की ज़रूरत है क्योंकि इन्हें मजबूत किये बिना आप लोगों को संबोधित नहीं कर सकते जब आबादी सुक्ष सम्रिधी के खास तर पर आ जाए तब बेशक हमें इन सीमाओं को ढीला करना होगा हमें ये समझना चाहिए कि सामाजिक विकास के अलग-अलग स्तरों पर राष्टर निर्मान अलग-अलग तरीकों से होता है दुर्भाग्य से पहले 25-30 वर्षों में अगर हम एक विक्सित राष्टर बन गए होते तो हम एक अलग बात कर रहे होते मैं निश्चित रूप से एक अलग बात बोल रहा होता लेकिन मेरा 70 प्रतिशत कार एक ग्रामीन भारत में है और हम किसे कीसवी सधी की बात कर रहे 21-वी सधी की बात हम सिर्फ तब करते हैं जब हम बैंगलो और मुंबई जैसी जगा पर जब हम गावों में होते हैं हम अठारवी सधी की बाते करते है यही हालत है उन लोगों की तो जब हम देश की सौ प्रतिशत आबादी के बारे में एक साथ कुछ नहीं कर पा रहे तो कम से कम बुनियादी पोशन का सुधार तो होना चाहिए सिर्फ तभी हमें सीमाओं को खोलने के बड़े विचारों की बाते करनी चाहिए सबसे पहले भारत, बंगलादेश, पाकिस्तान, नेपाल, श्री लंका अगर उनमें आर्थिक रूप से थोड़ी बहुत समानता हो तो सीमाए खोलना कारगर होगा वरना जबा समानता बहुत भारी हो और आप सीमाए खोल दें, तो उथल पुथल होगी और हर हाल में संघर्ष होगा इसलिए मैंने कहा कि अगर आर्थिक सीमाओं को ढीला करें राजनीतिक सीमाओं को कड़ा रखते हुए आर्थिक सीमाओं को कुछ समय के लिए ढीला करें क्योंकि अर्थ व्यवस्था को बढ़ाए बिना अर्थ व्यवस्था के आकार को बढ़ाए बिना वाकई कोई समाधान नहीं है क्योंकि एक छोटी रोटी को आप जैसे भी तोड़ें उससे काम नहीं बनेगा हमें इसे बड़ा बनाने की जरूरत है जब अर्थ व्यवस्था का आकार काफी बड़ा हो जाए और इसके परयाप्त बड़े होने के लिए इन राष्ट्रों को कम से कम आर्थिक तौर पर एक होकर काम करना होगा अर्थ व्यवस्था चलाने के लिए कम से कम उपरी तौर पर एक गठ बंधन हो उसके बाद हम देश की सीमाओं को ढीला करने की बात कर सकते हैं